हेलो फ्रेंड्स, कभी-कभी हमें समझ में नहीं आता कि आज हम क्या बनाएं, तो आज बहुत ही इजी और सिंपल और बहुत ही हेल्दी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। जब हल्की फुल्की भूख लगी हो या फिर कुछ चटपटा सा खाने का मन हो और बिना तेल का, तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, जो बहुत ही जल्दी बनके तैयार होती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार लगती है। और फ्रेंड्स अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो ये रेसिपी आप डेफिनेटली ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप मूंग की दाल को मैंने ओवरनाइट के लिए सोक करके रखा था। तो ये छिलके वाली मूंग की दाल है, आप देख सकते हो, और ये बहुत अच्छे से फूल गया है और मैंने इसे बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। तो दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लें ताकि इसका जो भी गंदगी होगी वो निकल जाएगी। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें हम इसे ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे सिर्फ दाल को यहाँ पे ग्राइंड कर रही हूँ। आप चाहो तो इसमें थोड़े से धनिया पत्ती और अदरक और ग्रीन चिली को आप ऐड करके ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे बस हल्का सा पानी ऐड किया है और मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल पेस्ट जैसा हमारा ये बैटर बनके तैयार हो गया है। तो हमें दाल को बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड करना है और इसे मैं क्या करूँगी, एक बाउल में निकाल लूँगी। तो एक बड़े से बाउल में मैंने इसे निकाल लिया है। तो जार में थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे और भी अच्छे से जार को क्लीन कर लेंगे और इसके बाद जो पानी है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो जार को मैंने बहुत अच्छे से अच्छे से धो लिया है और पानी इसमें हम ऐड कर देंगे। साथ ही वहाँ पे मैं वन थर्ड कप के करीब बेसन ऐड कर रही हूँ। वन थर्ड कप के करीब मैं यहाँ पे चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे मीडियम साइज़ का प्याज था तो आधा प्याज मैंने लिया है बिल्कुल बारीक कट करके। दो तीन ग्रीन चिली मैंने यहाँ पे कट करके यूज़ किया है। धन, धनिया पत्ती ऐड कर देंगे और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। वन फोर्थ चम्मच के करीब यहाँ पे गरम मसाला ऐड करेंगे। और वन फोर्थ चम्मच के करीब यहाँ पे मैं चाट मसाले ले रही हूँ, वो भी हम साथ में ऐड कर देंगे। वन फोर्थ चम्मच के करीब कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर है, वो हम डाल देंगे और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पिंच ऑफ हींग भी मैंने इसमें ऐड किया है, इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है, आप इसमें ज़रूर ऐड करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने मूंग की दाल बस यहाँ पे मैंने भिगो के इसमें ग्राइंड किया है। आप चाहो तो साथ में यहाँ पे आधा कप चावल भी आप इसमें डाल सकते हो और दोनों को साथ में एक साथ भिगो कर आप इसमें ग्राइंड कर सकते हो। लेकिन मेरे पास चावल का आटा था तो मैंने यहाँ पे चावल का आटा यूज़ किया है। सभी चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनके तैयार होती है, बहुत ही ज़्यादा चटपटी, टेस्टी और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है क्योंकि ये बैटर मुझे बहुत ज़्यादा थिक लग रहा था और ये हमारा बैटर तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। बस इसी थिकनेस का हमें यहाँ पे घोल बनाकर तैयार करना है। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, तो आप यहाँ पे तवे का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा हम ऑयल इसमें डालकर तवे को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। किसी भी कपड़े से या, या टिश्यू पेपर से मैं इसे अच्छे से पोंछ लूँगी और एक चम्मच में बैटर इसमें डालकर हम इसे अच्छे से फैला देंगे। तो मैं यहाँ पे बिल्कुल पतला नहीं बना रही हूँ, थोड़ा सा हम इसे थिक ही रखेंगे।
थोड़ा सा सफ़ेद वाला तिल मैं इसके ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर दूंगी। थोड़ा सा पक जाने के बाद हम इसे टर्न कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल दो बूंद तेल में बनके तैयार होता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और चटपटा सा नाश्ता है। और इसे बनाने में भी आपको फाइव मिनट से ज़्यादा का समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा और ये बहुत ही मज़ेदार सा हमारा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो बिना तेल का तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आता है। और इस तरह से करके मैंने यहाँ पे सभी नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये हेल्दी सी रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर पसंद आए तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट सा हमारा ये नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो मैंने इसे दही के साथ सर्व किया। आप इसके साथ कोई भी सब्जी, चटनी या फिर यहाँ पे रायता बना सकते हो। और ये देखिए, इस तरह से आप फोल्ड करके बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपको एक यहाँ पे तोड़ के भी दिखाती हूँ। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बनते हैं, खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगते हैं। सबसे पहली बात यह कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही कम तेल का नाश्ता है ये। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.